नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको हाथों के खुरदरेपन और फटने की समस्या से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। हाथ की एक बड़ी समस्या होती है हाथों का फटना, जो कि अक्सर मौसम के बदलाव के कारण हो जाती है। यह समस्या शरीर की खूबसूरती को भी कम कर देती है। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको इससे निजात पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। आप इसके लिए ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल के इस्तेमाल से हाथ कोमल बनते हैं। इसमें पर्याप्त मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स, हेल्दी फैटी एसिड्स पाए जाते हैं, जो कि रूखे हाथों को कोमल और मुलायम बनाने का काम करते हैं। ओटमील के इस्तेमाल से भी हाथों का रूखापन और खुरदुरापन ठीक हो जाता है। ये एक नेचुरल क्लींजिंग की तरह काम करता है। इसमें मौजूद प्रोटीन हाथों की नमी को बनाए रखते हैं, जिससे कि त्वचा मुलायम बनी रहती है। नारियल तेल में फैटी एसिड्स का एक अनोखा मिश्रण मौजूद होता है, जो कि ड्राई स्किन के लिए बेहतरीन होता है। इसके अलावा ये सूरज की रोशनी में झुलस गए हाथों को निखारने का भी काम करता है। मिल्क क्रीम का इस्तेमाल करके भी आप अपने हाथों को मक्खन की तरह बना सकते हैं। मिल्क क्रीम में हाई फैट्स होते हैं और ये एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र की तरह काम करता है। इसमें मौजूद लैक्टिक एसिड त्वचा के पीएच लेवल को भी मेंटेन करने में मदद करता है। शरीर के जिस हिस्से से आपकी स्किन उतर रही है, वहां आप दूध और खीरे के टुकड़े से धीरे-धीरे मसाज कीजिए। इससे भी आपको बहुत जल्दी फ़ायदा मिल जाएगा, क्योंकि खीरे में पानी की बहुत मात्रा होती है और यह अच्छा मॉइस्चराइज़र माना जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।